Will IDFC First Bank become the next HDFC Bank? बहुत बार हमने ये आर्ग्यूमेंट सुना है, तो उसी के बारे में आज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं आप लोगों के साथ। मैं आप लोगों को आ, के साथ एक स्क्रीन शेयर करने वाला हूं जिसमें हमारी जो वेबसाइट है investyadnya डॉट इन, उस पे IDFC First Bank के सारे जो डिटेल्स है वहां पे कुछ नंबर्स पे हमें फोकस करना है और वो एनालिसिस मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे प्रेजेंट करने वाला हूं। Quarter to F Y twenty two के रिजल्ट्स आ चुके हैं। रिजल्ट्स में बहुत कुछ डिफरेंट है क्या? मुझे लगता है जो विजन मिस्टर वी वैद्यनाथन जी ने दी हुई है उस विजन को वो बहुत ही बढ़िया तरीके से फॉलो कर रहे हैं। सो I think uh, वो पर्टिकुलर डिस्कशन किसी और दिन करेंगे, बट यहाँ पे पोटेंशियल जो IDFC First Bank का हमें समझना है उसके बारे में मैं यहाँ पे डिस्कशन करने वाला हूं। तो एक स्क्रीन आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा और उस स्क्रीन में IDFC First Bank के जो डिटेल्स रहेंगे जो हमारी वेबसाइट से uh, हमने लिए हुए हैं, तो वो डिटेल्स मैं आप लोगों को बताऊंगा। I hope आपको स्क्रीन नजर आ रही है। Yes, so this is the screen I would like to share with you people. So यहाँ पे uh, जब हम डिस्कशन करेंगे IDFC First Bank के बारे में तो ट्रेडिशनल नंबर्स तो I think बहुत जगह पे डिस्कशन हो गए, बट पोटेंशियल, क्योंकि हम अगर IDFC First Bank को HDFC Bank होते हुए देखना चाहते हैं तो वहां पे हमने कौन से कौन से नंबर्स पे फोकस करना चाहिए और क्या बैंक का पोटेंशियल है ये समझना बहुत जरूरी है। तो यहाँ ये हमारा मतलब ओवरऑल एक पेज है IDFC First Bank का। ये जो आपको स्टार्स लॉक वाले दिख रहे हैं, this is for our Stock-O-Meter Plus subscribers, जो हम detailed analysis, pointers, five G analysis करते हैं उनको वो अवेलेबल होगा। बाकी डेटा सबके लिए फ्री अवेलेबल है। So this is the market capitalization, 32,336 crore rupees का मार्केट कैपिटलाइजेशन है IDFC First Bank का। सो यहाँ पे लेटेस्ट uh, अगर gross NPAs and net NPAs की अगर हम बात करते हैं तो gross NPAs are at 4.27% and net NPAs are at around 2.09%। ये दोनों नंबर्स अभी यहाँ पे नीचे आए। वैसे अगर देखा जाएगा तो आरबीआई की जो रिपोर्ट आई थी जिसमें उन्होंने बोला था क्वार्टर टू एफवाई ट्वेंटी टू के बाद सिचुएशन खराब हो सकती है बैंकिंग इंडस्ट्री की, बट जिस तरीके से इकोनॉमिक रिवाइवल हो रहा है, इकोनॉमिक नॉर्मलसी वापस आ रही है, मुझे लगता है the worst is behind us for private sector banks या एनबीएफसीज की अगर हम बात करेंगे, इवन पीएसयू बैंक्स के लिए भी काफी अच्छे दिन नजर आ रहे हैं। Capital adequacy ratio is at 14.86%। वैसे देखा जाएगा तो कंसिस्टेंटली कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो नीचे आ रहा था बैंक का। रीजन बिहाइंड because they were booking lot of losses, वो मैं बताऊंगा। और लॉस बुक करने की वजह से अल्टीमेटली जो कैपिटल उनका कम हो रहा था, लॉस कहीं ना कहीं से तो वो उसको उनको देखना पड़ेगा ना, उसका प्रोविजन करना पड़ेगा। सो या तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट से होती है वो प्रोविजनिंग, या फिर आपका जो कैपिटल दिया हुआ है आपने कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो वहां पे आपका कम होता है, because this is a asset liability business, liability ली हुई है आपने डिपॉजिट के तौर पे फ्रॉम डिपॉजिटर्स, तो वहां पे अब प्रॉफिटेबिलिटी ऐड हो रही है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको कुछ नंबर्स बताऊं तो यहां अगर आप लोगों ने देखा आ, कि जस्ट अ सेकंड, ये देखो, ये 72 करोड़ रुपीस, 94 करोड़ रुपीस, 101 करोड़ रुपीस, 130 करोड़ रुपीस, 128 करोड़ रुपीस, 152 करोड़ रुपीस। सो I think ये जो नंबर्स हमें दिख रहे हैं, सो अल्टीमेटली प्रॉफिटेबिलिटी अभी आ रही है कंपनी के पास फिर से। I understand minus six thirty crore rupees is a big number, तो जहां पे उन्होंने लॉस लिया है, but still looks like the worst is behind IDFC First Bank and that's an important factor. तो यहाँ पे ये जो नेट प्रॉफिट्स आ रहे हैं, तो इसमें जो अर्निंग्स रिटेन हो रही है, इसकी वजह से कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो अभी काफी ठीक ठाक नजर आ सकता है और आने वाले समय में the capital adequacy ratio can go up also because company is in a growth stage. So मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा डिविडेंड देने में कंपनी को इंटरेस्ट होगा और नहीं भी देना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। If the management knows that कि भाई हम ये जो अर्निंग्स है इसको अच्छी तरीके से रीडिप्लॉय करके बैंक को अच्छी तरीके से ग्रो कर सकते हैं, कंपनी को अच्छी तरीके से ग्रो कर सकते हैं, so there is no problem, that's what I feel. So that is an important number. अब मुझे एक स्पेसिफिक नंबर पे आप लोगों को का, का हाईलाइट मतलब आपने देखना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। जस्ट अ सेकंड ना, मैं ये विंडो छोटी कर देता हूं। Yes, so now what I would like to suggest और फोकस ऑन थिंग्स is, ये देखो, ये है मार्च 2017 का नंबर 8533 करोड़ रुपीस का interest earned and net profit जो था बैंक का वो था 1020 करोड़ रुपीस। और ये IDFC Bank होता था, IDFC First Bank नहीं होता था, because बाद में दिसंबर 2018 में जब मर्जर हुआ तो उसके बाद ये सारी चीजें हुई IDFC First Bank. सो ये आपको पोटेंशियल बताता है, I understand. और ये जो बुक है उस समय की, ये मेजरली होलसेल लेंडिंग वाली बुक थी IDFC Bank की, corporate lending we can say that. So यहां पे एक इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे नजर आ रही है कि उसके बाद मर्जर होने के बाद now this particular bank is a retail oriented bank. 70% जो लोन्स है बैंक के पास अभी वो रिटेल ओरिएंटेड लोन्स है, and that is an interesting factor. तो यहां जहां होलसेल कॉर्पोरेट लेंडिंग में आपके जो मार्जिन्स होते थे वो कम होते थे, और ये मार्जिन्स I understand उसके बाद ये लेगेसी लोन्स, होलसेल लोन्स में जो एनपीए के प्रॉब्लम्स आए उसकी वजह से ये जो दो साल हमने खराब देखे हैं बैंक के, ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड, फाइव थाउजेंड करोड़ रुपीस तक के लॉसेस हमने IDFC First Bank में देखे दो सालों में। But now looks like worst is behind them. 452 crore rupees का मार्च 2021 का प्रॉफिटेबिलिटी का भी नंबर हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। सो, अब मुझे कहना क्या है कि 8,500 करोड़ रुपए का इंटरेस्ट अर्न होता था and now the interest earned portion is 16,000 crore rupees. Here almost 100% of the book was wholesale lending. कितनी wholesale lending होती थी, and now here 70% retail है और 30% wholesale lending है। It means the margin वाला जो अगर बिजनेस हम देखते हैं तो मार्जिन वाला बिजनेस और ज्यादा इंप्रूव हो रहा है, but because of the wholesale lending, corporate lending problems, वो एक्चुअल प्रॉफिटेबिलिटी अपनी रिपोर्ट नहीं कर पाए, या फिर because of too much of provisioning उनके प्रॉफिट्स नजर नहीं आ रहे थे। तो ये इंटरेस्टिंग फैक्टर है। तो यहां पे मुझे ऐसे लगता है कि with rising interest earning capacity, rising focus on, uh, retail oriented banking, I will not be surprised कि at some point of time with this kind of, uh, interest earning capacity, I feel around 2000 crore to 2500 crore rupees का profitability का number IDFC First Bank एक साल में रिपोर्ट कर सकता है। And this is going to be an interesting thing. Why? Because current market capitalization is 32,366 crore rupees. अगर 2000 से लेके 2.5 thousand crore rupees तक का अगर प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी दे सकता है with retail oriented focus, with good use of technology, I will not be surprised IDFC First Bank getting 2025 का पी रेशियो। और इसके हिसाब से मैं कैलकुलेशंस करता हूं तो अराउंड 50,000 करोड़ टू 65,000 करोड़ रुपीस का मार्केट कैपिटलाइजेशन बैंक का क्यों नहीं होना चाहिए जब ये नंबर्स बैंक अगर अचीव कर सकता है तो। I understand we are talking about forward things, आने वाले समय में क्या हो सकता है उसके बारे में बात कर रहे हैं, but that's what you need to analyse when you are investing into a company कि क्या-क्या चीजें बैंक के साथ हो सकती है। So legacy loans, they are decreasing it down. Infrastructure loan की जो लेंडिंग है वो 10,000 करोड़ पे आ चुकी है। कॉर्पोरेट लेंडिंग जो बची हुई है वो अराउंड 25-26,000 करोड़ रुपीस की है, और most of their lending around 75 to 80,000 crore rupees are into retail oriented loans. तो उस हिसाब से अगर हम देखते हैं तो ऐसे लोन्स वो बढ़ा रहे हैं जहां पे मार्जिन्स काफी अच्छे हैं, टेक्नोलॉजी का यूसेज काफी ज्यादा हो रहा है IDFC First Bank में भी, क्लाइंट एक्विजिशन बहुत ही बढ़िया तरीके से उन्होंने किया है। रिटेल ओरिएंटेड अगर हम बात करेंगे 7% वगैरह के जो इंटरेस्ट वो दिए देते थे वहां से एक अच्छा खासा कस्टमर का पूल उन्होंने अट्रैक्ट किया है, that's a big positive. Credit card business में भी बहुत सारी अच्छी चीजें बैंक की तरफ से होती हुई नजर आ रही है, तो वो भी एक बहुत बड़ा पोटेंशियल सेगमेंट है जिसपे बैंक काफी अच्छे तरीके से काम कर रही है। तो ये सारे फैक्टर्स अगर हम देखते हैं, so definitely this is one bank कि हमने अपनी रडार पे रखनी चाहिए। I am not trying to directly compare IDFC First Bank with HDFC Bank, but अगर रिटेल ओरिएंटेड प्ले बहुत बढ़िया तरीके से अगर IDFC First Bank perform करती है ऑन दैट पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म, तो I will not be surprise कि ये जो नंबर्स है वो काफी अच्छी तरीके से आने वाले समय में डिलीवर किए जा सकते हैं। And Mister V Vaidyanathan is there and उनकी जो लीडरशिप है उसमें भी क्लैरिटी अभी काफी है तीन साल की, और आने वाले समय में हो सकता है वो भी और ज्यादा कंटिन्यू हो, हो जाए, बिकॉज ऐसा कोई उनका पर्सनल इंटरेस्ट नजर नहीं आता कि भाई बहुत बड़ा प्रमोटर है and he wants to, he is a different guy all together. You should watch his interviews, watch his interactions, how simple that guy is. So IDFC First Bank is all about retail banking and Mr. V Vaidyanathan. So ये आपने देखना चाहिए दोस्तों। So दोस्तों अगर आप लोगों को लगता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं तो investyadnya.in को विजिट करना मत भूलिएगा। एंड HAPPYDIWALI ये Promo Code अगर आप यूज करोगे तो 50% का फ्लैट डिस्काउंट आपको हमारे Model Portfolios पे मिलेगा, और Model Portfolios इंडिविजुअली भी अवेलेबल किए, किए गए हैं ऑन आवर वेबसाइट investyadnya.in। तो investyadnya.in को विजिट करना मत भूलिएगा। ये ऊपर आपको नजर आ रहा होगा investyadnya.in, ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे विजिट कीजिए, HAPPYDIWALI ये Promo Code यूज कीजिए and get 50% flat discount, combo offers, तीन साल के सब्सक्रिप्शन के लिए 70% तक भी डिस्काउंट आपको मिल सकता है। मैं आशा करूंगा आप investyadnya.in को जरूर विजिट करेंगे। सो, ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।